नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम बताएंगे साढ़े पैंतालीस चेस्ट की आप फिटिंग की शर्ट का सामना किस तरीके से काटें जो कि परफेक्ट शर्ट बिल्कुल बैठे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये इसकी कटिंग का भी, फुल कटिंग का भी वीडियो मैं जल्द ही ले आऊँगा। तो सबसे पहले कपड़े को सीधा कर लेना है। उसके बाद इधर साइड में आप किनारा निकाल के पौने दो इंच की अंदर का मार्जिन छोड़ सकते हैं अंदर पट्टी फोल्ड करने के लिए। सिंपल सा जितनी भी लंबाई हो उतनी लाइन लाइनिंग आपको कर लेना है। इसको करने के बाद तो सबसे पहले हम यहाँ पर लगाएंगे कॉलर का निशान। जैसे कि कॉलर है यहाँ पर सत्रह, तो सत्रह का जो पांचवा भाग हुआ उसको लगाना है। उससे एक सूत आपको कम रखना है ताकि कॉलर आपका बढ़े नहीं। तो लंबाई चौड़ाई आपको उतनी ही रख देना है, यानी कि जैसे कि हम यहाँ पर सवा तीन इंच यहाँ पर रख रहे हैं। तो सवा तीन इंच लंबाई, सवा तीन इंच चौड़ाई। तो इस तरीके से रखने के बाद आपको इसकी चौकोर लाइनिंग कर लेनी है। उसके बाद हम तीरे का निशान लगाएंगे। तीरा है हमारा जैसे कि बीस, बीस का जो आधा हुआ है दस, और इसमें प्लस आधा इंच का मार्जिन, तो साढ़े दस यहाँ पर आपको रख देना है। ये काम करने के बाद यहाँ पर हम जैसी गुलाई में ये होता है कॉलर, वैसा ही हम खाला को निशान लगा लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम कंधी जो गिराएंगे वो गिराएंगे पौने दो इंच की, और आप अगर दो इंच की गिराते हैं तो दो इंच की गिराएं, तो अभी मैं आपको बताऊंगा अभी। उसके बाद यहाँ से जो लंबाई अब हम यहाँ से रखेंगे, क्योंकि यहीं से ही हमारी लंबाई आती है। तो लंबाई साढ़े सत्ताईस है, साढ़े सत्ताईस में आधा इंच ऊपर मार्जिन दबेगा और आधा इंच नीचे, क्योंकि ओपन है, तो साढ़े अट्ठाईस यहाँ पर हमको रख देनी है, सिंपल सा। उसके बाद यहाँ पर का जो हिस्सा है वो हम रखेंगे दस। यहाँ पर देखिए साढ़े दस बना हुआ है तो हम यहाँ पर दस रखेंगे। तो जो हम बाजू की कटिंग करेंगे वो साढ़े दस से ही करेंगे। अब देखिए अगर जिन लोगों ने पौने दो इंच मतलब हमने कंधी यहाँ पर गिराई है, जिन लोगों ने दो इंच कंधी गिराई है तो वो इसको तीन सूत बढ़ा दें, यानी कि हमने दस रखा तो वो सवा दस यहाँ पर, क्योंकि अगर आप तीन सूत ज़्यादा कंधी गिराएंगे तो जो है आप वो थोड़ा सा यहाँ पर आर्मोर कम हो जाएगा, तो इसलिए आपको सवा दस रखना है अगर दो इंच गिरा रहे हैं तो। उसके बाद देखिए यहाँ पर पैंतालीस, साढ़े पैंतालीस चेस्ट है, साढ़े पैंतालीस का जो चौथा भाग हुआ वो हुआ है सवा ग्यारह। और उसके बाद जो है इसका सामना जो है वो है सवा बारह इंच तैयार। तो एक इंच की लूजिंग आ रही है, तो यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन दबाने के लिए तो यहाँ पर डेढ़ इंच की लूजिंग छोड़ दी। तो फिटिंग शर्ट में डेढ़ इंच लूजिंग छूटती है और उसके जो अंदर का है वो एक इंच आपको रखना है, ये जो निशान लगाया है। उसके बाद साढ़े अट्ठाईस इंच यहाँ पर हमने इधर साइड में भी आपको सीधा सीधा नाप लेना है और यहाँ पर जो है जितना भी चेस्ट हो उसका चौथा भाग रख देना है। और इसका जो नीचे का भाग है बॉटम का वो है साढ़े बारह इंच तैयार, तो हम यहाँ पर तेरह इंच रखेंगे, यानी कि जो लूजिंग है वो पौने दो इंच के नीचे साइड में है, क्योंकि हल्का सा पेट है इसलिए।
उसके बाद इसकी बिल्कुल सीधी यहाँ पर जितनी भी हो उतना आपको सीधा बिल्कुल रखना है कपड़े को। अब इसका जो सामना है वो दो सूत हम सामना जिधर बटन साइड का है उधर साइड में हल्का सा डाउन रखेंगे, मतलब ऐसा लगेगा फिर चढ़ा हुआ नहीं लगेगा, ऐसा नहीं लगेगा चढ़ा हुआ, क्योंकि पेट है हल्का सा ना, तो ये नहीं लगेगा कि चढ़ा हुआ सामना है ऊपर के लिए। तो ये चीज़ इससे ये फ़ायदा होता है। दो सूत बस आपको रख देना है, ज़्यादा नहीं। उसके बाद कमर का निशान लगाएंगे। कमर है जैसे यहाँ से हम लगाते हैं अट्ठारह, अट्ठारह में आधा करेंगे नौ और उसके बाद डेढ़ इंच ऊपर। उसके बाद जो है कमर का अब निशान लगा लेते हैं। तो कमर है साढ़े बयालीस, साढ़े बयालीस का चौथा भाग हुआ है दस पॉइंट छः, यानी कि साढ़े दस इंच एक सूत। और उसके बाद जो है इसके बीच में का जो सामना है वो है सवा बारह इसका भी, क्योंकि पेट है हल्का सा, तो यहाँ पर इतना ही था हमने जो नापा था। तो यहाँ पर की जो लूजिंग है वो वन पॉइंट नाइन है, यानी कि दो इंच में एक सूत कम। तो जितनी भी जिसकी हो उतनी आप रख सकते हैं। और उसके बाद फंटी से सेम निशान लगा देना है। और इधर साइड में भी आपको देखिए हमने एक इंच अंदर डाउन करा, उसके बाद ये निशान गुलाई में लगा लेना है। तो उसके बाद हमने ये शर्ट बनाई, कंप्लीट करके पहना के दिखाई, बिल्कुल परफेक्ट आई है, क्योंकि इसकी तीन शर्टें थीं इस शर्ट की। तो अब हम इसका जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मैं आपको फुल कटिंग इसकी दिखाऊंगा और स्टिचिंग दिखाऊंगा, और उसके बाद जो है आपको ये दिखाऊंगा कि प्रेस पे ये कैसी बैठ रही है। प्रेस पे जो अल्टर होगी वो मैं आपको बताऊंगा। अगर ये कमी आ गई आप में तो शर्ट टंग जाएगी आपकी, तो बैठेगी नहीं। तो ये चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसका नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें।